हेलो, आज हम पढ़ रहे हैं Polysiphonia, शैवाल Polysiphonia, रेड एल्गी Polysiphonia. तो रेड एल्गी समुद्री शैवाल हैं। रेड एल्गी ज़्यादातर समुद्री शैवाल हैं और कुछ शैवाल हैं रेड एल्गी के कुछ मेंबर्स हैं जो कि अलवणीय जल फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं, लेकिन अधिकांश लाल शैवाल समुद्री शैवाल होते हैं और Polysiphonia भी एक समुद्री शैवाल है। तो Polysiphonia की सिस्टमेटिक पोजीशन, इसका जो क्लासिफिकेशन है, वर्गीकृत स्थिति है, इस प्रकार से है। क्लास इसकी शैवाल के अंदर रोडोफाइसी, सब क्लास फ्लोरिडी है। दो क्लास होती हैं, बेंगियोइडी होती है और एक फ्लोरिडी होती है। रोडोफाइसी में दो क्लासेस हैं, इसमें से ये सब क्लास फ्लोरिडी में आता है Polysiphonia, और ऑर्डर है सेरेमियल्स और फैमिली रोडोमिलेसी, जीनस Polysiphonia. Polysiphonia की हैबिट इस तरह की है, इसका स्वभाव कैसा दिखता है, ये एक तंतुनुमा, शाखित तंतुनुमा शैवाल है, एक झाड़ीनुमा शैवाल है और बहुत ही इसकी महीन बारीक तंतु होते हैं इसमें और बहुत ज़्यादा अत्यधिक ब्रांच होता है, शाखित होता है ये, और इस तरह से पंखनुमा भी इसका थैलस लगता है। अकरेंस, इसका प्राप्ति स्थान कहाँ ये मिलता है <clears throat> Polysiphonia? तो Polysiphonia समुद्र में मिलता है, ये तो अभी हमने बात करी, ये एक समुद्री शैवाल है, लेकिन समुद्र में भी कहाँ मिलता है? समुद्र में ये मिलता है ज़्यादातर चट्टानों के ऊपर, तो जो पानी के अंदर डूबी हुई रहती हैं चट्टानें, उन चट्टानों पे मिलता है। और या पानी के अंदर जो दूसरे पौधे हैं, दूसरी जो एल्गी हैं, जैसे फियोफाइसी, ब्राउन एल्गी के जो सदस्य हैं, जैसे लैमिनेरिया है, एस्कोफिलम है, फ्यूकस है, ये कुछ ब्राउन एल्गी के मेंबर्स हैं, इनके ऊपर भी पाया जाता है। तो इस तरह से Polysiphonia एक तरह से लिथोफाइट के रूप में होता है, जो चट्टानों के रूप में पाया जाता है, और एपीफाइट के रूप में भी पाया जाता है, जो कि दूसरे पौधों के ऊपर उगता है। तो पानी के अंदर ये डूबी हुई अवस्था में होता है, जहाँ ज़्यादा पानी मिलता है, समुद्री पानी, ज्वार भाटा जहाँ आता रहता है, और ज्वार भाटा से हमेशा जो क्षेत्र जो गीला रहता है उसमें होते हैं। और जैसे कई बार ज्वार भाटा से कुछ तालाब बन जाते हैं, कुछ एरिया में बहुत सारा पानी चला जाता है उसका, तो ऐसे तालाबों में भी पाया जाता है जो समुद्री तालाब होते हैं, ज्वार भाटा वाले तालाब, वहाँ पे Polysiphonia हमको चट्टानों से चिपका हुआ या दूसरे पौधों पर लगा हुआ मिल सकता है। <clears throat> Coral जो चट्टाने हैं, कोरल रीफ्स हैं, मूंगे की चट्टान, उसके ऊपर भी ये Polysiphonia हमको मिल सकता है।
इसकी थैलस की संरचना, कैसा इसका थैलस होता है? तो थैलस का संरचना फिलामेंटस होती है, तंतुईय होती है। Polysiphonia, Polysiphonia जो शब्द है वो बना है पॉली मीन्स बहुत सारे और साइफन मीन्स ट्यूब्स, तो बहुत सारी ट्यूब से मिलकर बना है ये, इसलिए इसका नाम है Polysiphonia. तो Polysiphonia का थैलस तंतुवत तो है ही, लेकिन तंतु भी दो प्रकार के होते हैं इस, इसमें। एक तो लेटे हुए तंतु होते हैं जो कि चिपका के रखते हैं, चाहे वो आधार से, चाहे वो रॉक है, चट्टान है या कोई दूसरे पेड़ पौधे हैं, उनसे चिपका के रखता है। तो एक तो आधारी श्यान तंत्र हो गया, प्रोस्ट्रेट सिस्टम हो गया, और दूसरा इरेक्ट सिस्टम, अपराइट जो सिस्टम है, खड़ा हुआ ऊर्ध्व तंतु वाला वो सिस्टम है। दो तरह के ब्रांचेज होती हैं, इसलिए इसको हिटरोट्राइकस विषम तंतु की स्वरूप भी हम कहते हैं कि थैलस की अगर संरचना की अगर हम कैटेगरी में बांटें इसको तो कौन सी कैटेगरी में आएगा ये? फिलामेंटस कैटेगरी में और हिटरोट्राइकस फिलामेंटस कैटेगरी में आएगा। तो जो श्यान तंतु हैं, जो लेटे हुए हैं, क्रीपिंग है या विसर्पी तंतु हैं, वो उसमें फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, वो रंगीन नहीं होते, कलरलेस होते हैं और उनके के नीचे से कुछ यूनिसेलुलर राइजॉइड्स और निकलते हैं, नीचे वाली कोशिकाओं के नीचे, नीचे वाली जो सतह है, सरफेस है, वहाँ से निकलते हैं और उसमें कुछ श्लेष्मा निकलता है और कुछ वो लोब्ड भी होती हैं, कई शाखाएं उसमें से निकलती हैं ऐसे जड़ की तरह से, और उससे वो उसको थैलस को, पूरे प्लांट को चिपका के रखता है। तो ये राइजॉइड्स और ये जो क्रीपिंग ब्रांचेज हैं वो उसको चिपका के रखती हैं। और दूसरा भाग है ऊर्ध्व तंतु। तो ऊर्ध्व तंतु जो अपराइट सिस्टम है वो भी शाखित होता है और लेकिन उसमें वो होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं और फोटोसिंथेसिस करता है और इसका काम जनन का भी होता है। ऊर्ध्व तंत्र है वो फोटोसिंथेसिस और जनन का काम करता है। तो ऊर्ध्व तंतु जो है उसमें एक सेंट्रल साइफन होता है, बीच का मेन जो एक्सिस होती है वो होती है और उसके चारों तरफ भी साइफन होते हैं। तो चारों तरफ साइफन की संख्या चार से लेके बीस तक होती है, वो बिल्कुल पैरेलल होते हैं, सेंट्रल साइफन के बिल्कुल समानांतर होते हैं। और ये जो तंतु होते हैं वो अलग-अलग स्पीशीज़ में जो पेरिफेरल तंतु हैं, जो चारों तरफ होते हैं आसपास सेंट्रल तंतु के, उनकी संख्या अलग-अलग जाति में अलग-अलग होती है, चार से लेके बीस तक हो सकती है। ये दिखाया है आपको चित्र में, ये तो इसका मेन स्वभाव है Polysiphonia का, तंतुनुमा, एक पंखनुमा, फेदरी, बहुत सारी, बहुत ज़्यादा ब्रांचिंग में है। और ये नीचे ये चित्र देखिए, इसमें आड़ी लेटी हुई शाखाएं हैं, ये प्रोस्ट्रेट सिस्टम है।
और ऊपर वाली जो शाखाएं वो इरेक्ट सिस्टम कहलाता है। तो ये नीचे वाला जो प्रोस्ट्रेट श्यान तंत्र है उससे राइजॉइड निकल रहे हैं और राइजॉइड में ये लोब्स हैं, ये जो अटैचिंग डिस्क बनाते हैं जिससे ये पौधा नीचे चिपका रहता है। ऊपर एक जो चित्र बना रखा है ये एक जाति ऐसी है Polysiphonia में, उसमें ये सिस्टम नहीं पाया जाता, श्यान तंत्र जो लेटा हुआ सिस्टम नहीं पाया जाता, उसकी बजाय जो इरेक्ट सिस्टम है उसी की जो लास्ट वाली नीचे वाली जो सेल होती हैं, आधारी जो कोशिकाएं हैं, वो ही अटैचिंग डिस्क बनाती हैं और वो चिपकाने का काम करती हैं। उसी में राइजॉइड निकलते हैं और अलग से पूरा ब्रांचेज नहीं होती लेटी हुई। तो इस प्रकार से ये जो Polysiphonia का जो थैलस है वो फिलामेंटस है, हिट्रोट्राइकस फिलामेंट है। दो तरह की ब्रांचेज मिलती हैं, प्रोस्ट्रेट एंड इरेक्ट ब्रांचेस। ये इसका दूसरा चित्र दिखाया है। एपेक्स इसका शीर्ष भाग किस तरह का है साइफन का, तो ऊपर देखो एक सिंगल साइफन है इसमें, एपिकल सेल जो दिखा रखी है, एपिकल ये सेंट्रल एक्सिस है, इसके चारों तरफ कोई सेल्स नहीं है, सिर्फ एक लाइन में ही सेल है, चारों तरफ सेल नहीं है। नीचे वाला जो हिस्सा है उसमें चारों तरफ भी सेल्स है, यानी पेरीसेंट्रल सेल्स नीचे वाले भाग में है, ऊपर वाले भाग में केवल एक ही, एक के ऊपर एक सेल है, केवल सेंट्रल एक्सिस है। इसीलिए ये मोनोएक्सियल फिलामेंट कहलाता है। मोनोएक्सियल जो अरेंजमेंट है इसका वो <clears throat> single axis का अरेंजमेंट है, ऊपर जो टॉप पे सिंगल एक्सिस दिख रही है। और इसमें ब्रांचेस भी आपको दिख रही हैं। तो ब्रांचेस दो प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की ब्रांचेस। ऊपर जो पतली पतली ब्रांचेस हैं इनके चारों तरफ पेरीसेंट्रल कोशिकाएं नहीं हैं और ये द्विशाखित विभाजित हैं, दो दो शाखाएं इनकी बन रही हैं। इनको ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं या सीमित वृद्धि की शाखाएं कहती हैं। इनकी वृद्धि ज़्यादा नहीं होती है, दो चार कोशिकाएं लंबी हैं, उसके बाद फिर ये द्विशाखित विभाजित हो जाती हैं और इनके चारों तरफ कोई पेरीसेंट्रल कोशिकाएं नहीं बनती हैं। और नीचे वाली जो ब्रांच दिख रही हैं ये लॉन्ग ब्रांच हैं। लॉन्ग ब्रांच बिल्कुल मेन ब्रांच जैसी होती हैं और इनके चारों तरफ पेरीसेंट्रल कोशिकाएं भी होती हैं। ये इसका टीएस काट के दिखाया है एक ब्रांच का, शाखा का, जिसमें एक सेंट्रल साइफन है, बीच में सिंगल एक सेल है जो ये सेंट्रल साइफन है। इसका एलएस भी दिखा रखा है नीचे चित्र में, ये सेंट्रल साइफन है और इसके अगल बगल है पेरीसेंट्रल साइफन है। और, और भी नीचे वाला जो भाग है इसका, जो, जो झाड़ी नुमा जो पौधा है, ये पौधे की नीचे वाली में पेरीसेंट्रल कोशिकाओं से भी और कोशिकाएं बनने लगती हैं जो कॉर्टिकल सेल्स कहलाती हैं। तो नीचे वाला और ज़्यादा मोटा मोटा हो जाएगा, चौड़ा हो जाएगा तंतु।
तो जिसमें कॉर्टिकल सेल्स भी होंगी, पेरीसेंट्रल सेल भी होंगी और बीच में सेंटर में एक सेंट्रल साइफन होगा। और ऊपर वाली जो कोशिकाएं जो इसमें चित्र ए में दिखा रखा है, इसमें जैसे एक ही सेंट्रल साइफन है और ये छः इसमें पेरीसेंट्रल साइफन है। तो ये अलग-अलग जातियों में अलग-अलग होते हैं, चार से लेके बीस तक हो सकते हैं पेरीसेंट्रल साइफन। तो इस प्रकार ये तो हो गई पॉलीसाइफोनस शाखाएं, जिसमें बहुत सारे साइफन हो गए, बीच का साइफन और पेरीसेंट्रल साइफन। और ये जो ट्राइकोब्लास्ट है, अभी ऊपर जो हमने देखा, ये है मोनोसाइफोनस शाखा, मतलब इसमें एक ही साइफन है, बस सेंट्रल साइफन है, पेरीसेंट्रल साइफन इसमें नहीं होते। तो ट्राइकोब्लास्ट भी कह सकते हैं हम इसको और मोनोसाइफोनस शाखाएं भी कहते हैं। और नीचे वाली जो शाखा हैं, चौड़ी शाखाएं हैं, बड़ी शाखाएं हैं, उनको हम लॉन्ग ब्रांच भी कहते हैं और पॉलीसाइफोनस शाखाएं भी कहते हैं। ये जो पतली शाखाएं छोटी-छोटी ट्राइकोब्लास्ट हैं, ट्राइकोब्लास्ट झड़ भी जाते हैं, ये एनुअल होते हैं, ये ज़्यादा समय तक नहीं रहती हैं ये ब्रांचेस। और जबकि ये पौधा तो पेरिनियल पौधा है और ये ब्रांचेस झड़ जाती हैं। और इन्हीं ब्रांचेस पे, ये जो छोटी ब्रांचेस हैं जिनको ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं, ट्राइकोब्लास्ट पे ही सेक्स ऑर्गन्स बनते हैं, जनन अंग बनते हैं। और तो इस तरह से ये ट्राइकोब्लास्ट जिन पे जनन अंग बनते हैं उनको फ्राई फर्टाइल ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं। और जो जिन पे जनन अंग नहीं बनते हैं, क्योंकि सारे ट्राइकोब्लास्ट पे जनन अंग नहीं बनते तो वो बंध्य कहलाते हैं, बंध्य ट्राइकोब्लास्ट कहलाते हैं। और फलद ट्राइकोब्लास्ट जिसमें जनन अंग बनते हैं। तो ये तो हुई थैलस की बात कि थैलस कैसा होता है पॉलीसाइफोनिया की। अब हम सेल स्ट्रक्चर की बात करते हैं, कोशिका संरचना कैसी होती है पॉलीसाइफोनिया में। तो पॉलीसाइफोनिया की कोशिका दो स्तरीय भित्ति वाली होती है, तो बाहर की पैक्टिन की भित्ति होती है और अंदर की सेल्यूलोज की भित्ति होती है। पैक्टिन की भित्ति में बहुत सारे पदार्थ और भी जमा होते हैं, कैरागिनिन, फ्यूनेरन और पोरफायरिन, ग्लैक्टोन सल्फेट वगैरह ये भी इसके अंदर पाए जाते हैं। और कोशिका भित्ति की जो प्रोटीन कोशिका भित्ति है वो कोशिका से जुड़ी हुई रहती है। दो कोशिका के मध्य में गर्त पाए जाते हैं, तो ये भी कोशिका का एक स्पेशल फीचर है जो यहाँ रोडोफाइसी में ही मिलता है, बाकी और मेंबर्स में देखने को नहीं मिलता। इनको पिट कनेक्शन कहते हैं, आपस में आसपास की जो सेल्स हैं पिट कनेक्शन के द्वारा जुड़ी रहती हैं। ये वाला कैरेक्टर एक ब्लू ग्रीन एल्गी हैं उनके कुछ सदस्यों में भी पाया जाता है। तो इस तरह से कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं रोडोफाइसी में जो कि ब्लू ग्रीन एल्गी से मिलते हैं, यानी साइनोफाइसी और रोडोफाइसी के कुछ कैरेक्टर्स हैं, उनमें समानताएँ मिलती हैं, बाकी और दूसरे ग्रुप से में ये नहीं मिलते हैं। तो पिट कनेक्शन एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है जो रोडोफाइसी में पाया जाता है, Polysiphonia में भी पाया जाता है। और ये जो पिट कनेक्शन होते हैं एक्चुअली ये प्लग होते हैं, ये कोई प्लाज्मोडेस्मेटा का कनेक्शन नहीं है, प्लग होते हैं प्रोटीन के, इनको पिट कनेक्शन कहते हैं। पहले ऐसे समझा जाता था कि ये प्लाज्मोडेस्मेटा के हैं, लेकिन बाद में पता चला कि ये प्लग हैं। हर एक कोशिका में एक केंद्रक होता है, यूनिन्यूक्लिएट होती है और एक बड़ी सारी वैक्यूल होती है, रिक्तिका होती है और क्लोरोप्लास्ट होते हैं। क्लोरोप्लास्ट को यहाँ क्रोमेटोफोर कहते हैं क्योंकि यहाँ क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल डी होता है, क्लोरोफिल बी एब्सेंट होता है जो कि ग्रीन एल्गी में पाया जाता है, वो क्लोरोफिल बी यहाँ एब्सेंट होता है, क्लोरोफिल ए और डी पाया जाता है। इसके अलावा फाइकोबिलिन्स भी होते हैं जो कि बाकी सभी ग्रुप्स में नहीं पाए जाते, वो भी साइनोफाइसी ब्लू ग्रीन एल्गी में पाए जाते हैं और यहाँ रोडोफाइसी में पाए जाते हैं। तो वो स्पेशल पिगमेंट भी फाइकोबिलिन्स यहाँ होते हैं। तो आर फाइकोसाइनिन और आर फाइको इरिथ्रिन ये पिगमेंट मिलते हैं यहाँ पर। Reserve food material floridean starch होता है, ये भी स्पेशल रोडोफाइसी में ही पाया जाता है, बाकी ग्रुप्स में नहीं पाया जाता ये। और बाकी सारी यूकैरियोटिक कोशिका की जो विशेषताएं होती हैं बाकी सभी मिलती हैं, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह, वो सभी सेल ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं। वृद्धि, तो थैलस की वृद्धि कैसे होती है, ग्रोथ कैसे होती है थैलस की? तो थैलस की ग्रोथ आप ये देखें, इसमें जो ऊपर की जो कोशिका एक डोम शेप की कोशिका है, गुंबद के आकार की एपिकल सेल है, उससे वृद्धि होती है थैलस की। उसमें ट्रांसवर्स डिवीज़न होते हैं, अनुप्रस्थ विभाजन के द्वारा एक पूरा फिलामेंट बन जाता है, रो ऑफ सेल्स बन जाती है और इन फिलामेंट से एक साइड में एक अतिवृद्धि निकलती है, आउटग्रोथ निकलती है, उससे फिर ट्राइकोब्लास्ट बन जाता है। ट्राइकोब्लास्ट यानी जो लिमिटेड वृद्धि का जो ब्रांच है वो बन जाती है। ऐसे ही जो दूसरी ब्रांच है, लॉन्ग वृद्धि वाली जो ब्रांच है जिसमें पेरीसेंट्रल फिलामेंट भी होते हैं, वो ब्रांच भी यहीं बनती है, एपिकल सेल के जस्ट पीछे से बनती है वो, तो यानी सब एपिकल होती है वो। तो ब्रांचेज सब एपिकल होती हैं और उसके पीछे की जो कोशिकाएं होती हैं उनसे फिर पेरीसेंट्रल कोशिकाएं बनती हैं, यानी ट्राइकोब्लास्ट और ब्रांच जो हैं वो पहले बन जाती हैं और उसके बाद पेरीसेंट्रल कोशिकाएं बनती हैं। तो पेरीसेंट्रल कोशिकाएं, जो ये सेंट्रल कोशिका है जो मेन एपिकल सेल से जो बनी है नीचे, उसमें पेरिक्लाइनल डिवीज़न होते हैं, वर्टिकल डिवीज़न होते हैं, उससे पेरीसेंट्रल कोशिकाएं बनती हैं। चार से लेके बीस तक जो भी स्पीशीज़ का नंबर है उतनी बन जाती हैं।
और तो इस प्रकार हम इसमें ये देख रहे हैं कि एक ही साइफन है, एक सेंट्रल साइफन है, मेन एक्सिस है, उसी से ये जो सारा फिलामेंट, सारा जो थैलस है वो बन रहा है Polysiphonia का। तो इस तरह से Polysiphonia एक यूनी एक्सियल संरचना कहलाती है। तो यूनी एक्सियल एक अक्षीय है, क्योंकि एक ही मेन अक्ष है उसमें और उसी से सारा ये जो पेरीसेंट्रल फिलामेंट है उससे बन रहे हैं। ये पॉली एक्सियल संरचना नहीं है। पॉलीसाइफन अलग चीज़ है, पॉली एक्सियल चीज़ अलग है। तो पॉलीसाइफन है क्योंकि बहुत सारे ट्यूब जैसे साइफन जैसे दिखते हैं, इसलिए इसका नाम Polysiphonia है। <clears throat> और पॉलीसाइफन अलग चीज़ है, ये यूनी एक्सियल संरचना है। कई किताबों में और इंटरनेट पे भी मैंने देखा, कई साइट पे ये गलत लिखा हुआ है, यूनी एक्सियल को मल्टी एक्सियल लिखा हुआ है। ये देखिए यहाँ इसमें चित्र में आप देखेंगे, ये ऊपर वाला जो चित्र है बी, इसमें ऊपर एक ही कोशिका है, एक कोशिका है, इसके चारों तरफ कोई कोशिकाएं नहीं है। तो एक सेंट्रल एक्सिस जो है वो सिंगल उसकी है, तो ये यूनी एक्सियल संरचना है। ये नीचे जो बीच में जो चित्र दिखा रखा है यूनी एक्सियल कंस्ट्रक्शन, इसमें भी ऊपर एक कोशिका है और नीचे वाली कोशिकाओं से पेरीसेंट्रल कोशिकाएं बनी हैं। और जबकि इधर साइड में जो ई डायग्राम दिखा रखा है, ये ये जो चित्र है ये है मल्टी एक्सियल कंस्ट्रक्शन का। तो इसमें आप ऊपर देखें टॉप के ऊपर, जो टॉप जो है एपेक्स है इस थैलस का, वो बहुत सारे एक्सिस से मिलके बना हुआ है। यहाँ सिंगल एक्सिस नहीं है टॉप के ऊपर, जैसा कि Polysiphonia में होता है। Polysiphonia में टॉप हम देखेंगे, एपेक्स अगर हम देखेंगे तो उसमें एक ही सेंट्रल साइफन होता है, पेरीसेंट्रल साइफन वहाँ पर नहीं पाए जाते, तो वो यूनी एक्सियल संरचना है, जबकि ये मल्टी एक्सियल संरचना है जो नीचे दिखा रखी है। Polysiphonia में जनन हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। जो रिप्रोडक्शन है उसमें कई तरह के इसमें प्लांट्स पाए जाते हैं, कई तरह की अवस्थाएं होती हैं। ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड इसमें जनन पाया जाता है। तो युग्मकोद्भिद ये जो हैं ये हैप्लॉइड प्लांट्स हैं, जो अभी हम जिनके बारे में पढ़ रहे थे, उसमें ये मेल संरचनाएं हैं, स्पर्मेशिया हैं। ऐसे फीमेल प्लांट के ऊपर ये मटकी जैसी संरचना, कलश जैसी संरचना बनती है, सिस्टोकार्प बनती है। और एक और दूसरा पौधा होता है टेट्रास्पोरोफाइट, उसमें ये टेट्रास्पोरेंजिया बनती हैं। तो इस तरह से कई प्रकार के पौधे पाए जाते हैं Polysiphonia के अंदर, जिसके बारे में अब अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे, जब जनन के बारे में हम पढ़ेंगे। Thank you.